Delhi भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने प्रेस वार्ता करते हुए दिल्ली सरकार पर जमकर हमला बोला।
आप स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, कौन सी फ्री दवाइयां दे रहे हैं arvind kejriwal? चार चार पाँच पाँच साल की डेट मिलती है टेस्ट कराने के लिए Delhi के सरकारी अस्पतालों में। आप तो जेल में थे, तो आपको ये भी नहीं पता हो कि आपके Delhi के सरकारी अस्पतालों में नकली दवाइयाँ, वो दवाइयाँ जिनकी एक्सपायरी डेट खत्म हो गई है, वो दी जा रही थी, वो बेची जा रही थी। क्यों? क्योंकि उसमें भी दलाली और कमीशन का खेल था। आप नहीं बताएंगे कि मोहल्ला क्लिनिक में पैंसठ हजार नकली टेस्ट पकड़े गए, जहां वो आदमी नहीं है जिसका टेस्ट कर दिया गया। कहाँ गए वो भूत जिनके नाम पर आपने कमीशन और दलाली खाई, पैसे खाए? आप उसकी बात भी नहीं कर रहे हैं। आप कह रहे हैं महिलाओं को बसों में फ्री सेवा। हम चाहते हैं महिलाओं के साथ बुजुर्गों को भी वो फ्री सेवा मिले, लेकिन डीटीसी की बसें हैं क्या? पिछले दस साल में एक बस नहीं बढ़ाई। जो सत्रह सौ बसें इलेक्ट्रिक आई हैं वो भी केंद्र सरकार ने दी हैं आपको। डीटीसी में कितनी बसें थी और कितनी बसें रह गई, जरा उसका आंकड़ा उठा के देख लीजिए। क्यों डीटीसी के कर्मी हड़ताल पे बैठे हैं? है उसका जवाब आपके पास? एक शब्द आप उस पर नहीं बोलते हैं। समाज कल्याण की योजनाएं Delhi के हर लोगों को मिले, उनको बिजली मिले, उनको पानी मिले, उनको शिक्षा मिले, उनको स्वास्थ्य मिले, उनको रोजगार मिले। और कॉन्ट्रैक्ट कर्मी की बात आप नहीं कर रहे, आप मार्शल्स की बात नहीं कर रहे, आप गेस्ट टीचर्स की बात नहीं कर रहे, तो आपकी नीयत में खोट दिखाई दे रहा है, क्योंकि दस साल से आप इन लोगों का वोट लेकर इनका, इनका खून चूसते आए हो। तो arvind kejriwal, Delhi में भारतीय जनता पार्टी का शासन आएगा। ये सब समाज कल्याण योजनाएं जो भाजपा के हर राज्य में, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, चाहे वो उड़ीसा हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे यूपी हो, जाके देख लीजिए, उस गुड गवर्नेंस के मॉडल को देख लीजिए कि कैसे महिलाओं को आर्थिक योगदान दिया जाता है, कैसे महिलाओं और बच्चियों को सुरक्षित किया जाता है, कैसे उनको उनके पैरों पर खड़े करने का काम किया जाता है, कैसे केंद्र सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए योजना लाई, कैसे बिजली में सौभाग्य योजना के तहत तीन करोड़ लोगों को गांव देहात के बिजली का कनेक्शन दिया गया है। यह है प्रधानमंत्री की योजना, जहां समाज कल्याण सर्वोपरि रखा जाता है। वहां ऐसा नहीं जताया जाता कि हम आपको भीख दे रहे हैं और आप हमारे रहमो करम पे रहोगे। इतना ही फर्क है arvind kejriwal समाज कल्याण और खैरात में, ये आपको समझना चाहिए।
Nation Mirror के लिए Delhi से शिवम पांडे की रिपोर्ट।